नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे चैनल Acharya jagendra Mishra में। 16 अप्रैल हनुमान जन्मोत्सव, बड़ा शनिवार, चैत्र पूर्णिमा, शुभ संयोग। यहाँ रखें एक लौंग और एक इलायची, रातों रात चमक जाएगी किस्मत। दोस्तों, चैत्र माह की पूर्णिमा इस बार 16 अप्रैल दिन शनिवार को है। चैत्र पूर्णिमा का विशेष महत्व हमारे शास्त्रों में बताया गया है। शास्त्रों के अनुसार चैत्र पूर्णिमा के दिन स्नान दान का विशेष महत्व होता है। इस दिन पूर्णिमा के दिन स्नान दान का विशेष महत्व होता है। इस दिन आप गंगा जल डालकर भी घर पे भी नहा सकते हैं या फिर तीर्थ में जाकर, जैसे कि आप पवित्र नदी सरोवर में भी स्नान कर सकते हैं। इस दिन स्नान दान करने से अन्य पूर्णिमा की तुलना में कई गुना अधिक पुण्य फल की प्राप्ति होती है। यह पूर्णिमा यश और ऐश्वर्य प्रदान करती है। दोस्तों, चैत्र पूर्णिमा को बजरंग बली के जन्मोत्सव के रूप में भी मनाया जाता है। माना जाता है कि चैत्र पूर्णिमा के दिन बजरंग बली का जन्म हुआ था। इसी वजह से चैत्र पूर्णिमा का महत्व और भी ज़्यादा बढ़ गया है। इस दिन भगवान विष्णु, माता लक्ष्मी जी के साथ साथ बजरंग बली का पूजन भी किया जाता है। दोस्तों, इस बार का हनुमान जन्मोत्सव बहुत ही ज़्यादा खास है, क्योंकि इस बार 16 अप्रैल दिन शनिवार को हनुमान जन्मोत्सव है और शनिवार के दिन भी बजरंग बली को समर्पित होता है। शनिवार के दिन हनुमान जन्मोत्सव आने से इसका महत्व और भी अधिक बढ़ गया है। साथ ही इस दिन रवि योग और सिद्धि योग का निर्माण भी हो रहा है। यह योग पूजन और उपाय के लिए बहुत ही शुभ माने जाते हैं। साथ ही साथ इस दिन सर्वार्थ सिद्धि योग भी बन रहा है। मान्यता है कि इस दिन जिसे बजरंग बली की कृपा प्राप्त हो जाती है, उस पर पूरे साल बजरंग बली की कृपा बनी रहती है और बजरंग बली की कृपा से पूरे साल भर जीवन में कोई भी कष्ट नहीं आता। दोस्तों, चैत्र पूर्णिमा पर बजरंग बली का विशेष रूप से पूजन किया जाता है। माना जाता है कि हनुमान जी की कृपा जिस किसी पर भी हो जाती है, उसके सारे कार्य पूर्ण हो जाते हैं। एकादश रुद्रावतार हनुमान जी मंगल के अधिष्ठाता माने गए हैं। राम भक्त हनुमान जी की पूजा उपासना के लिए चैत्र पूर्णिमा का दिन विशेष रखता है। दोस्तों, माना जाता है कि चैत्र पूर्णिमा पर बजरंग बली को प्रसन्न करने के लिए जो भी पूजा या उपाय किए जाते हैं, वह बहुत ही जल्दी शुभ फल प्रदान करने वाले होते हैं। आज की इस वीडियो में हम आपको बजरंग बली को प्रसन्न करने वाला एक बहुत ही आसान उपाय बताने जा रहे हैं। इस उपाय को करने के लिए आपको किसी विशेष सामग्री की आवश्यकता नहीं है। यह उपाय आपको सिर्फ एक लौंग और एक इलायची से करना है। उपाय करने के लिए चैत्र पूर्णिमा पर स्नान करके स्वच्छ वस्त्र धारण करें। इसके बाद एक फूल वाली लौंग लें और एक साबुत छोटी सी हरी इलायची लें। ध्यान रखें, लौंग फूल वाली होनी चाहिए, टूटी फूटी नहीं होनी चाहिए। साबुत जो पूजा में इस्तेमाल होती है, और इलायची भी कटी हुई टूटी हुई नहीं होनी चाहिए। आपको साबुत छोटी हरी इलायची और एक लौंग आपको यानी लेनी है। अब लौंग और इलायची को आप पानी से धोकर अच्छी तरह से साफ कर लें और एक बात यानी ध्यान रखें, किसी पात्र में रख लें। फिर बजरंग बली के सामने एक शुद्ध घी का दीपक जलाएं और एक सुगंधित धूप बत्ती जलाएं। इसके बाद भगवान श्री राम के नाम का राम राम इस प्रकार 108 बार जाप करें। राम नाम का जप करने के बाद आप एक बतासा लें और इस बतासे में इसके ऊपर एक लौंग और एक इलायची रख दें। अब इस बतासे को किसी पात्र में रखकर बजरंग बली को अर्पित कर दें। फिर बजरंग बली से अपनी सारी समस्याएँ कहें। बजरंग बली से नौकरी और व्यापार में उन्नत की प्रार्थना करें, धन लाभ की प्रार्थना करें। अगर आप बेरोजगार हैं, आपको रोजगार नहीं मिल पा रहा तो आप रोजगार की प्रार्थना करें। प्रार्थना करने के बाद आप हो सके तो एक बार सुंदरकांड का पाठ अवश्य करें। इसके बाद आप वहां पर बैठकर हनुमान जी के ओम हनु हनुमते नमः इस मंत्र का भी जाप जरूर करें। इस दिन सुंदरकांड का पाठ करना अत्यंत शुभ फल माना गया है। हनुमान जन्मोत्सव के दिन आप विशेष रूप से हनुमान जी की पूजा पाठ करने के बाद फिर यह जो आपने लौंग और इलायची अपने बतासे के साथ अर्पित की है, तो आपको ये लौंग और इलायची उठा करके पूजा पाठ करने के बाद शाम के समय नहीं रात्र में आप अपने अलमारी पे तिजोरी पे रख दें और बतासे को प्रसाद के रूप में पूरे घर परिवार के साथ खा सकते हैं। दोस्तों, ये जो लौंग और इलायची आपने अपने धन के स्थान पर रखा है, तो आप जब इलायची और लौंग अपने धन के स्थान पर रखें तो बजरंग बली से प्रार्थना करें, धन संबंधित जो भी समस्याएं हों, आप देखें कि रातों रात आपकी किस्मत चमक जाएगी, धन इतना आगे संभाल नहीं पाओगे, पैसे की आमदनी बढ़ जाएगी, धन के स्रोत बढ़ जाएंगे। लौंग और इलायची का प्रयोग हनुमान जन्मोत्सव के दिन करने से विशेष रूप से गरीबी मिट जाती है, रातों रात किस्मत चमक जाती है। एक छोटा सा प्रयोग और करिएगा, आप उनकी पूजा पाठ करेंगे इस दिन, चूँकि आप चाहें तो व्रत भी रख सकते हैं। और व्रत देखिए इस दिन पीला यानी लाल कपड़े ही पहनकर आप व्रत रखें और हो सके तो इस दिन आप उन्हें फलों में लाल फल जरूर अर्पित करें और हो सके तो इस दिन केला वगैरह भी और लड्डू वगैरह जो उन्हें जो बहुत ही प्रिय होता है उन्हें अर्पित करें। आप क्या करेंगे कि पूजा पाठ करते समय आप लौंग ले लें और इलायची ले लें, अपने दाहिने हाथ में रख लें लौंग और इलायची, और आप अपनी मनोकामना बोलते हुए, जो आपकी मनोकामना है उस मनोकामना को बोलते हुए हनुमान जी के चरणों के पास लौंग इलायची अर्पित कर दें। और बाद में जब पूजा पाठ करने के बाद इस लौंग इलायची को हनुमान जी का स्मरण करते हुए आप अपने धन के स्थान पर रख दें, पैसा इतना आएगा कि संभाल नहीं पाओगे, आपकी आमदनी के स्रोत बढ़ जाएंगे। लौंग इलायची के ये छोटा सा प्रयोग आपके जीवन में खुशहाल जीवन लाएगा, हर प्रकार की परेशानियों को दूर करेगा। अगर शत्रुओं से पीड़ित हैं, शत्रुओं से मुक्ति चाहते हैं, बहुत से लोग क्या होते हैं कि शत्रुओं से परेशान रहते हैं, तब क्या करेंगे, हनुमान जन्मोत्सव के दिन आप पांच लौंग ले लें और आप किसी चौराहे पर चले जाइए रात के समय, और आप वहां पर जाने के बाद चार लौंग शत्रुओं का नाम लेकर चारों दिशाओं में फेंक दें और आखिरी लौंग जो बचा है पांचवीं उसे आप आसमान की तरफ फेंक दें, विशेष लाभ होगा। और इलायची, इलायची इस दिन इलायची और लौंग ले लें, इलायची और लौंग ले लें और एक कपूर ले लें और आप अपने घर में इसे जलाएं और इसकी लौ पूरे घर में दिखाएं तो घर से निगेटिविटी दूर हो जाती है, घर में स्वच्छता और पॉजिटिव एनर्जी का वास होता है। तो ये छोटे छोटे प्रयोग आप जरूर करें, हनुमान जन्मोत्सव के दिन विशेष लाभ होता है। हनुमान जन्मोत्सव के दिन अगर आप चाहते हैं कि कर्जों से परेशान है, कर्ज की समस्या आपके ऊपर बहुत ज़्यादा है, आप चाहते हैं कि कर्जों से परेशानी से मुक्ति मिले, तब आप यानी क्या करेंगे, हनुमान जी को आप यानी लौंग और इलायची आप उन्हें अर्पित कर दें और एक पान का बीरा, यानी पान का बीरा बना के उन्हें आप लौंग और इलायची डालकर ही आप अर्पित कीजिएगा। पान का पत्ता का बीरा बना लीजिए, जो हनुमान जी को बहुत प्रिय होता है। तो हनुमान जी को बीरा बनाते समय लौंग इलायची जरूर आप पान के पत्ते में डाल के अर्पित कर दें, आपको कर्जों से मुक्ति मिलेगी। हनुमान जन्मोत्सव के दिन हनुमान जी की सेवा करना, उनकी पूजा पाठ करना बहुत ही अत्यंत माना गया है। लेकिन लौंग और इलायची का जो प्रयोग करेंगे ये अद्भुत होता है, बहुत ही निराला। इससे हनुमान जी बहुत प्रसन्न होते हैं, बहुत खुश होते हैं। हनुमान जी को मीठा पान जरूर आप अर्पित करिएगा हनुमान जन्मोत्सव के दिन। और साथ ही साथ उन्हें एक चाहे तो पत्ता ले लें, हरा पत्ता ले लें और उसमें इलायची और लौंग डाल के हनुमान जी को अर्पित कर दें। बाद में इस पत्ते को मोड़कर आप बीरा बनाकर आप इसका सेवन कर लें तो जीवन में कभी भी आपके ऊपर कोई भी किसी का दुष्प्रभाव नहीं पड़ेगा। जीवन में धन, मान, सम्मान चारों दिशाओं से आएंगे और हनुमान जी बजरंग बली की आपकी रक्षा भी करेंगे और आपके ऊपर उनकी कृपा सदैव बनी रहेगी। तो हनुमान जन्मोत्सव इस बार 16 अप्रैल को है और इस दिन चैत्र पूर्णिमा का पावन पर्व भी है। इस दिन आप लौंग इलायची के ये प्रयोग जरूर करें, इससे आपके जीवन खुशहाल बनेंगे। जीवन में कभी भी धन की कमी नहीं होगी। धन, मान, सम्मान की प्राप्ति चारों दिशाओं से होगी, यश की प्राप्ति होगी, अनेकों प्रकार से आपको धन का लाभ होगा और मान सम्मान के साथ साथ जीवन में उपलब्धि भी प्राप्त जरूर करेंगे। दोस्तों, हनुमान जन्मोत्सव के दिन छोटे छोटे प्रयोग जरूर करें, लौंग और इलायची के लाभ होगा, इससे रातों रात किस्मत चमक जाएगी। तो दोस्तों, वीडियो को लाइक जरूर करिएगा और दोस्तों के विशेष वीडियो को शेयर करिएगा। कमेंट में लिखेगा जय बजरंगबली। साथ ही इस चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें। जय बजरंगबली।